अगर कोई आपको आके ये बोले कि भाई आपको जो कार चाहिए वो आप कार मुझे बोल दो, एक घंटे के अंदर आपके घर के बाहर होगी, वो भी फ्री, कोई भी पैसा नहीं लूँगा, पर वो कार आपके एक घंटे के बाद आपके घर के बाहर होगी। आप कुछ कार के बारे में सोच रहे हो, सोच रहे हो, सोचा नहीं है तो सोचना चालू करो। और आप सोच रहे हो तब सोचा कि सर ये कौन करेगा, क्यों करेगा, किस लिए करेगा, कुछ सर कुछ तो इसके अंदर गेम होगी, कुछ तो कैच होगा। मैंने बोला हाँ कैच है कि वो कार जो है वो आजीवन एक ही रहेगी, फिर बदलनी नहीं है। अब आपके सोचने में डिफरेंस आ जाए, जो पहले सोचते थे और अब सोच रहे हो उन दोनों के अंदर डिफरेंस आ रहा है। वो डिफरेंस का रीज़न जो है वो सिंपल सी चीज़ है, क्योंकि आजीवन जब हमें देखना होता है तो हमारे पर्सपेक्टिव बदल जाते हैं। और वही चीज़ यहाँ पे अगर मैं बोलूँ कार की जगह पे आप कार को कंसिडर करो एज ए बॉडी, और आपके साथ जो आपका शरीर जुड़ा हुआ है उसकी केयर कितनी करनी पड़ेगी, क्योंकि वो तो आजीवन हमारे साथ ही रहने वाला है। इसके साथ आज हम लोग लेक्चर के अंदर शुरुआत करते हैं। मेरे साथ मैं Dr. Udayan Kachchhy, दुनियादारी विद Dr. Udayan Kachchhy के अंदर आप सबका स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करने वाले हैं life lessons which I personally learn from Warren Buffett. Personally learn मतलब मैं गया नहीं था उनके पास, मैंने उनकी बहुत सारी बातें पढ़ी और कुछ मैंने लेसन्स देखे जो सही में किसी भी कॉलेज गोइंग बच्चे के लिए सक्सेसफुल होने के लिए ज़रूरी। मैंने उनकी किताबें पढ़ी हुई थी, मैंने बहुत सारे उनके लेक्चर्स देखे हुए, तो मुझे कुछ समझ में आया, मैंने कुछ इम्प्लीमेंट किया जीवन में और मैं आगे बढ़ता गया। उसमें से कुछ 9 पॉइंट्स मैं आपके सामने लेके आया हूँ जो आपके लाइफ के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट जो मैं आप लोग के साथ बताना चाहता हूँ, ये पहला पॉइंट ये है, don't care what others are thinking of you. आप ये मत सोचो लोग क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, जो भी सोचना है सोचने दो यार। हम लोग कॉलेज के अंदर सबसे बड़ी गलती ये कर देते हैं, हम कॉलेज में ये सोचते हैं कि यार वो बंदा हमारे लिए क्या सोच रहा है, या वो बंदी हमारे लिए क्या सोच रहा है, या तो वो मुझे जज कैसे कर रहा है। अरे कुछ काम नहीं आने वाला। उसको इम्प्रेस करने के चक्कर में आप कहीं ना कहीं अपने आप से दुखी हो रहे हो, वो मत करो। और कई बार तो ऐसा होता है वो सोचता भी नहीं है, पर हम सोचते हैं कि वो क्या सोच रहा है। इस सोच सोच के अंदर हम लोग आगे नहीं बढ़ पाते। तो ये सोच बदलो सबसे पहले तो। दूसरी चीज़ उन्होंने जो बोली हुई है, रीड रीड एंड रीड। जितना हो सके उतना पढ़ो, जो जो पढ़ सको उतना पढ़ो। मैं बुक्स की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ जहाँ जहाँ से नॉलेज इकट्ठा हो सके पढ़ो। देखो आज नॉलेज बहुत इजीली एक्सेसिबल है, जितना चाहे जो चीज़ पे आपकी क्यूरियोसिटी हो, क्यूरियोसिटी को ग्रो करो। तो छोटा बच्चा कैसे सीखता है सारी चीज़ें, पूछता रहता है ऐसा क्यों, वैसा क्यों, इस तरीके से क्यों। कई बार हम कंटाल जाते हैं, पर वो धीरे धीरे समझने लगता है। तो हमारा ब्रेन समझने के काबिल है, हम जितना चाहे उसको दे वो समझेगा।
तीसरी चीज़, कॉन्कर द फियर. सबसे ज़्यादा हम लोग अगर आगे नहीं आ पा रहे तो उसके अंदर किसी किसी भी चीज़ों का हाथ नहीं होता या किसी लोगों का हाथ नहीं होता, हाथ होता है खुद हमारा। हम लोग क्या करते हैं, अपने फियर से हम अपने फियर को ओवरकम नहीं कर पाते। हमें डर लगता है, हमें पब्लिक स्पीकिंग का डर लगता है, हमें लोगों के सामने बोलने का डर लगता है, हमें लगता है कि भाई अगर मैं कुछ करूँगा तो लोग क्या करेंगे, वापस से पहला वाला पॉइंट। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो आप लोग को ध्यान रखनी है वो ये है, कॉन्कर योर फियर। अगर आपको पब्लिक स्पीकिंग में डर लग रहा है, पब्लिक से मिरर के सामने बोलो। Fourth point is give unconditional love. अरे लाइफ के अंदर एक्सपेक्टेशन जीरो कर दो, अनकंडीशनल लव। अगर कोई सिक्योरिटी मैन, अगर सिक्योरिटी गार्ड अच्छा काम कर रहा है, थैंक यू बोल दो उसे। रोज उसको अगर हाथ वेव करने से आपका क्या जाता है, कोई फर्क पड़ने वाला है? नहीं पड़ने वाला है। और यहाँ पे मैं अनकंडीशनल वर्ड यूज इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आपको उसके पास से भी उम्मीद नहीं है। कि fifth point which is understand accounting. देखो अकाउंटिंग इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ हो चुकी है। अगर आप फॉरेन जा रहे हो, फॉरेन में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्या होता है, एक तो खाना और दूसरी लैंग्वेज। देखो खाने का तो जुगाड़ हम लोग गुजराती कर लेते हैं, कैसे भी करके वो पौवा वौवा रेडी टू ईट आता है, गर्म पानी के अंदर डाल दे के कर देते हैं। पर लैंग्वेज का क्या करें? तो फिर आप बोलोगे सर गूगल ट्रांसलेट कर लेते हैं, ये कर लेंगे, पर वो क्या सही में सही ट्रांसलेशन करेगा? नहीं। उसी तरीके से मैं यहाँ पे ये बोल रहा हूँ कि इन्वेस्टिंग की भाषा है अकाउंटिंग। और जब आप इन्वेस्टमेंट करने का सोचोगे तो आप क्या करोगे कि किसी और के भरोसे बैठोगे। क्यों? क्योंकि आपको अकाउंटिंग समझ में नहीं आती। भाई इन्वेस्टमेंट की भाषा है अकाउंटिंग, और वो अकाउंटिंग हम लोग तो कॉमर्स स्टूडेंट है, हम लोग को तो आनी चाहिए। तो वो अकाउंटिंग को सीखो, किस तरीके से कंपनी अकाउंटिंग करती है। वो अकाउंटिंग अगर आप समझ गए तो आपके लिए क्या हो जाएगा, इन्वेस्टिंग करना आसान हो जाएगा और पैसे बनाना आसान। तो सिक्स पॉइंट पे अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, वो फिर आ रहा है फाइंड योर पैशन। क्या करना आपको पसंद आता है, कौन सी चीज़ अच्छी लगे। देखो मुझे वीडियो बनाना अच्छा लग रहा है, मुझे आपसे बातचीत करना अच्छा लग रहा है, तो मैं वीडियो बना रहा हूँ। आज मुझे ये पसंद आ रहा है इसलिए मैं आप लोग के साथ कर रहा हूँ। ये रोज़ मुझे सुबह मोटिवेट करता है कि आज मैं बच्चों को क्या अच्छा दूँ, कौन सी चीज़ अच्छी पढ़ाऊँ। पैशन ये चीज़, देखो हर एक good C A is not a good teacher, क्योंकि उसे टीचिंग करने का पैशन नहीं। And every good teacher is not a good C A, वो भी हो सकता है क्योंकि उसे सी ए बनने का पैशन नहीं। पैशन कौन सी चीज़ है जो आपको मज़ा है अंदर से करने की। फिर उसके बाद अपने एरिया ऑफ एक्सपर्टाइज ढूंढो और उसको पकड़ के रखो। जो एक्सपर्टीज़ आपको मिल रही है, जो चीज़ आपको लग रहा है कि यार यहाँ पे मैं एक्सपर्ट बन सकता हूँ, या तो इसके अंदर मैंने पाँच साल निकाले, दस साल निकाले, पंद्रह साल निकाले, ये लाइफ में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हमारे लाइफ के अंदर कुछ लोग होते हैं, जैसे शर्मा जी के बेटे होते हैं, वैसे ही कुछ हमारे कजिन्स होते हैं, वो लाइफ के अंदर कुछ ना कुछ करते वो आगे निकलते हैं। फिर एक जगह पे कंपैरिजन आती है कि भाई आप कितना कमाते हो, मैं कितना कमाता हूँ, वो कौन से घर पे रह रहा है, मैं कौन से घर पे रह रहा हूँ। ये सारी जब कंपेरिजन्स आती है तब लगता है यार मैंने फील्ड ही गलत सेलेक्ट कर ली।
दस साल के बाद आपको ऐसा लगता है कि भाई मार्केटिंग वाली फील्ड में जाता तो मैं ज़्यादा कमा लेता। मार्केटिंग में जाते हो तब जाके पता चलता है नहीं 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 म्यूचुअल फंड और एलआईसी कर लेता तो बहुत अच्छा कमा लेता। और कई बार ऐसा लगता है कि भाई वो हम लोग चेन मार्केटिंग में घुस जाते तो उसमें ज़्यादा नहीं, लाइफ के अंदर स्टेबल रखो अपने दिमाग को। सबसे पहली चीज़ जो कर रहे हो उसके अंदर एक्सपर्टाइज। अगर मैं पढ़ाने में अच्छा हूँ तो मैं पढ़ाने में फोकस करूँ, मैं हो सकता है उसके बाद डाइवर्सिफिकेशन का सोचूं, पर मैं पढ़ाने को छोड़ूंगा नहीं कभी भी, क्योंकि ये मेरा एक्सपर्टाइज। आपका कुछ एक्सपर्टाइज बनेगा, पर वक्त आने दो। पर अगर आपने चार साल उस काम के पीछे लगाया तो मैं बोल सकता हूँ कि आपको वो कोई बंदा बीट नहीं कर सकता, क्योंकि आपने अपने चार साल दिए हुए उसमें। टाटा जैसी कंपनी इतनी लंबी चल कैसे सकती? इसका एक ही रीज़न है, वो सालों से टिकी हुई। टिकना बहुत इंपॉर्टेंट है, बदलना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप बोलो रिलायंस अपना नया नया बिजनेस कर रहा है, जियो कर खोल के रखा है, अरे जियो खोला उसने, पर क्या उसने अपना ऑयल का बिजनेस बंद कर दिया? क्या उसने अपना पॉलीमर का बिजनेस बंद कर दिया? नहीं, जो वो उसके अंदर एक्सपर्ट है वो खुद काम कर सकता है, वो कर रहा है। एट पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट आज के लेवल पे, आज के जनरेशन के लिए, it is better to stay out of the trouble than to get out of the trouble. समझना यहाँ पे मैं क्या कह रहा हूँ, आपको ट्रबल के अंदर क्यों जाना है? अगर नहीं पसंद है तो बैकफुट हो जाओ। कोई बोल रहा है, जोर जबरदस्ती कर रहा है कि नहीं नहीं आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अगर बैकफुट होना है तो बैकफुट हो जाओ, पर ट्रबल के अंदर मत जाना। ये लाइफ के अंदर नियम रख देना कि जहाँ पे हो सके मगजमारी जितनी हो सके उतनी कम रखो, क्योंकि लाइफ के अंदर बहुत सारी चीज़ें करने की है और लाइफ बहुत छोटी है। And the last point, life के अंदर पैसा टाइम नहीं खरीद सकता। आपको कुछ अच्छा लगा तो आज बयां करो, आपके फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करो। कई बार हमें ऐसा लगता है कि हमारे मम्मी पापा इरिटेटिंग हो चुके हैं यार, तो कैसे हो चुके हैं यार, हर एक बात पे टॉन्ट दे रहे हैं, नहीं रहना उनके साथ। नहीं यार, उन्होंने तो आपके साथ सपने देखे हुए थे, उन्होंने ही सारी चीज़ें की हुई थी। तो कॉलेज के तीन साल के अपने दोस्तों के लिए उनके साथ क्यों ऐसा कर रहे हो? और एक दिन आएगा जब आप भी सोचोगे यार सही था यार, उदयन सर बोल रहे थे वहाँ पे, बात सही है यार, मुझे बातें करनी है अपने मम्मी पापा से। तो वो मम्मी पापा के साथ जो बातें करना है, जो आपको खुश रखता है, आगे जाके अपने लाइफ पार्टनर से, अपने बच्चों से आप खुद खुश रहना सीखना। तो ये कुछ हमारी चीज़ें थी जहाँ पे हम लोग ने बात की, यहाँ पे Warren Buffett ने क्या-क्या बातें बोली। मुझे लगा यार कॉलेज के अंदर अगर मुझे कोई ये बंदा बोल देता तो मैं आज जिस लेवल पे हूँ उससे कई ज़्यादा आगे होता। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपने बच्चों को दूँ। अगर ये सारी बातें आप लोग को अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इसे शेयर करना, लोगों की ज़िंदगी बढ़ाना, ये भी एक one kind of unconditional love ही होता है। और साथ साथ में इसको चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना।